अब मैं आपको वसंत भाग दो, पाठ पाँच, मिठाई वाला के प्रश्न अभ्यास के प्रश्नों को समझाती हूँ। मैं पहले प्रश्न पढ़ूँगी, फिर उसका उत्तर समझाऊँगी। आप उसे ध्यान से सुनिए, फिर अपनी कॉपी पे लिखिए। तो मैं प्रारंभ करती हूँ कहानी से का पहला प्रश्न, उसे आप ध्यान से सुनिए और फिर उसके उत्तर लिखिएगा। पहला प्रश्न इस प्रकार है, मिठाई वाला अलग अलग चीज़ें क्यों बेचता बेचता था और वह महीनों बाद क्यों आता था? इसका उत्तर इस प्रकार है, मिठाई वाला अलग अलग चीज़ें इसलिए बेचता था क्योंकि वह बच्चों का सानिध्य प्राप्त करना चाहता था। उसके बच्चों एवं पत्नी की मृत्यु असमय हो गई थी। वह अपने बच्चों की झलक इन गली के बच्चों में देखता था, इसलिए वह बच्चों की रुचि की चीज़ें बेचा करता था। वह बदल बदल कर बच्चों की चीज़ें लाया करता था, इसलिए उसके आते ही बच्चे उसे घेर लिया करते थे। वह बच्चे की फरमाइशों को पूरा करना ही चाहता था, इसलिए उनकी फरमाइशों को पूरी करने के लिए तरह तरह की चीज़ें लेकर कई कई महीनों बाद आता था। उसे पैसों का कोई लालच नहीं था। वह उनके लिए चीज़ों को तैयार करवाता तथा बच्चों के उत्सुकता को बनाए रखने के लिए तरह तरह की चीज़ें लेकर आता। अब मैं दूसरा प्रश्न पढ़ती हूँ। दूसरा प्रश्न इस प्रकार है, मिठाई वाले में वे कौन से गुण थे जिनकी वजह से बच्चे तो बच्चे, बड़े भी उसकी ओर खींचे चले आते थे? इसका उत्तर इस प्रकार है, मिठाई वाले में अनेक गुण थे जिसके कारण बच्चे तो बच्चे, बड़े भी उसकी ओर खींचे चले आते थे। उनमें विशेष प्रकार के कई गुण मौजूद थे, जिनमें मुख्य रूप से था उसका स्वर बहुत मीठा था, वह गा गा कर चीज़ें बेचा करता था। दूसरा, उसका स्वभाव अत्यंत विनम्र था, वह मृदुभाषी तथा सहनशील था। तीसरा, बच्चों के प्रति उसका व्यवहार अत्यंत मृदु, प्रेमपूर्वक एवं कोमल था। चौथा, वह सदैव बच्चे के लिए तरह तरह के खिलौने और वस्तुएँ लेकर आता था। पैसे न होने पर भी वह उन्हें मुफ्त में चीज़ें दे दिया करता था। अपने फ़ायदे के बारे में कभी नहीं सोचता था।
पांचवा, वह बच्चों के पसंद की नई नई वस्तुएँ बदल बदल कर लाया करता था, क्योंकि उसके हृदय में बच्चों के लिए ममता थी। तो ये रहा दूसरे प्रश्न का उत्तर। अब मैं तीसरा प्रश्न पढ़ती हूँ। विजय बाबू एक ग्राहक थे और मुरली वाला एक विक्रेता। दोनों अपने अपने पक्ष के समर्थन में क्या तर्क पेश करते हैं? इसका उत्तर इस प्रकार है। विजय बाबू एक ग्राहक थे, जबकि मुरली वाला एक विक्रेता। दोनों ने मोल भाव के लिए अपने अपने तर्क दिए। विजय बाबू ने अपने पक्ष में यह तर्क प्रस्तुत किया कि फेरी वाले तो झूठ बोलते हैं, उनकी झूठ बोलने की आदत होती है, देते हैं सभी को एक ही दाम में, सभी को दो दो पैसे में, पर एहसान का बोझ मेरे ऊपर लाद रहे हो। इसके विपरीत मुरली वाले ने अपना तर्क प्रस्तुत करते हुए कहा, ग्राहक को वस्तुओं की लागत का पता नहीं होता। उनका दस्तूर होता है कि दुकानदार चाहे हानि उठाकर वस्तु क्यों न बेचे, पर ग्राहक यही समझते हैं कि दुकानदार उन्हें लूट रहा है। तो ये रहा प्रश्न तीन का उत्तर। अब बारी है चौथे प्रश्न की। अब मैं चौथा प्रश्न पढ़ती हूँ। चौथा प्रश्न इस प्रकार है, खिलौने वाले के आने पर बच्चों की क्या प्रतिक्रिया होती थी? इसका उत्तर इस प्रकार है, खिलौने वाले के आने पर बच्चे खुश हो जाते थे। बच्चे अति उत्साहित हो जाते थे। उन्हें खेल कूद कर, भाग कर, भूल कर वे अपना सारा सामान, जूते, चप्पल सब कुछ छोड़कर, सारे ओर से ध्यान हटाकर खिलौने वाले की ओर दौड़ पड़ते थे। वे अपने अपने घर से पैसे लेकर खिलौने का मोल भाव करने लग जाते थे। खिलौने वाला उनका मनचाहा खिलौना उनको देता। बच्चे खिलौने पाकर खुश हो जाते। खुशी से मतवाले होकर वे खिलौने वाले के पीछे पीछे दौड़ते। उसकी आवाज़ सुनते ही गली की ओर भाग पड़ते। इस तरह से खिलौने वाले के आने पर बच्चे सब कुछ भूल कर उसके पास दौड़े चले आते। तो ये रहा चौथे प्रश्न का उत्तर। अब बारी है पांचवें प्रश्न की।
पांचवें प्रश्न को मैं पहले पढ़ रही हूँ, आप उसे ध्यान से सुनिए, फिर उसका उत्तर बताऊंगी। पांचवा प्रश्न है, रोहिणी को मुरली वाले के स्वर से खिलौने वाले का स्मरण क्यों हो आया? इसका उत्तर इस प्रकार है, रोहिणी को मुरली वाले के स्वर से खिलौने वाले का स्मरण इसलिए हो आया क्योंकि खिलौने वाले की तरह ही उसकी आवाज़ जानी पहचानी थी। खिलौना वाला भी उसी तरह मधुर स्वर में गा गा कर खिलौने बेचा करता था। मुरली वाला ठीक उसी की तरह मीठे स्वर में ही गा गा कर अपनी मुरलियाँ बेचा करता था, जिसे सुनकर रोहिणी को मुरली वाले के स्वर में खिलौने वाले का स्वर याद हो आता है और उसे खिलौने वाले का स्मरण आ जाता है। प्रश्न संख्या छः पर आती हूँ। प्रश्न संख्या छः इस प्रकार है, किसकी बात सुनकर मिठाई वाला भावुक हो गया था? उसने इन व्यवसायों को अपनाने का क्या कारण बताया? इसका उत्तर इस प्रकार है, रोहिणी की बात सुनकर मिठाई वाला भावुक हो गया था। इस पर उसने भावुक होकर बताया, मैं भी अपने नगर का एक प्रतिष्ठित व्यापारी था। मकान, व्यवसाय, गाड़ी घोड़े, नौकर चाकर सभी कुछ था। स्त्री थी, छोटे छोटे दो बच्चे थे। मेरा वह सोने का संसार था। मेरे पास सुख के सभी साधन थे। स्त्री और छोटे बच्चे भी थे। परंतु ईश्वर की लीला के आगे किसी का वश नहीं चलता। ईश्वर की लीला सभी को ले गई। उसने इन व्यवसायों को अपनाने के कुछ कारण बताए। उसने कहा, मैं इस व्यवसाय के माध्यम से अपने खोए बच्चों को खोजने निकला हूँ। इन हंसते कूदते उछलते तथा इठलाते बच्चों में अपने बच्चे की झलक होगी, ये सोचकर मैं उनके पास आता हूँ। इन वस्तुओं को बच्चों में बेचकर मुझे संतोष का अनुभव मिलता है। बच्चों के चेहरे की खुशी देखकर मुझे भी असीम संतोष प्राप्त होता है।
इस तरह से ये रहा प्रश्न संख्या छः का उत्तर। अब मैं पढ़ती हूँ प्रश्न संख्या सात को, फिर उसका उत्तर बताऊंगी। प्रश्न संख्या सात इस प्रकार है, अब इस बार ये पैसे न लूँगा। कहानी के अंत में मिठाई वाले ने ऐसा क्यों कहा? इसका उत्तर इस प्रकार है, मिठाई वाले के जीवन का रहस्य कोई नहीं जानता था, लेकिन जब उसने अपने जीवन की सारी गाथा दादी और रोहिणी को बताई, उसी समय उसी समय रोहिणी के छोटे छोटे बच्चे चुन्नू मुन्नू आकर मिठाई मांगने लगते हैं। वह दोनों को मिठाई से भरी एक एक पुड़िया देता है। रोहिणी पैसे देती है तो उसका यह कहना कि अब इस बार ये पैसे न लूँगा, इस बात को दर्शाता है कि बच्चों को देखकर उसका मन भर आया और वह इन बच्चों को ही अपने बच्चों के समान देखने लगता है। इसीलिए वह कहता है कि अब इस बार ये पैसे न लूँगा। ये रहा इस प्रश्न का उत्तर। अब मैं कहानी से का आठवां और अंतिम प्रश्न पढ़ती हूँ, जिसका उत्तर मैं आपको बताऊंगी। तो प्रश्न इस प्रकार है, इस कहानी में रोहिणी चिक के पीछे से बात करती है। क्या आज भी औरतें चिक के पीछे से बात करती हैं? यदि करती हैं तो क्यों? आपकी राय में क्या यह सही है? अब इसका उत्तर इस प्रकार होगा कि आज प्रायः औरतें चिक के पीछे या पर्दे के पीछे से बातें नहीं करती। हाँ, कुछ परिवारों में, ग्रामीण क्षेत्रों में, पिछड़े इलाकों में औरतें पर्दा प्रथा को मानती हैं तो वे पर्दे या चिक के पीछे से बातें करती हैं। अपरिचित पुरुषों, गांव घर के बुजुर्गों से बातें करते समय वे पर्दा कर लेती हैं। इसलिए कभी-कभी वे चिक के पीछे या पर्दे के पीछे से बातें करने को मजबूर होती हैं। मेरी राय में यह पूर्णतः गलत है। आज के दौर में स्त्री और पुरुष आज के दौर में स्त्री और पुरुष दोनों समान हैं। ये ही समाज का आधार हैं। दोनों को समान अधिकार मिलना चाहिए। इसलिए पुरुषों के समान स्त्री को भी सामने होकर बात करने में कोई बुराई नहीं है। आज स्त्रियां पढ़ी लिखी हैं, इसलिए वे पर्दा प्रथा को नहीं मानती। इसलिए यह अनुचित नहीं है कि वे पर्दे के बाहर आकर बातें करती हैं।
अब बारी आ जाती है कहानी से आगे के प्रश्नों की। तो मैं कहानी के आगे के प्रश्नों को समझाऊँगी, फिर उसे आपको अब मैं कहानी के आगे के प्रश्नों को पढ़ती हूँ। पहला प्रश्न है इसका, मिठाई वाले के परिवार के साथ क्या हुआ होगा? सोचिए और इस आधार पर एक और कहानी बनाइए। यद्यपि ये प्रश्न कल्पना के आधार आधार पर लिखे जाने वाला प्रश्न है, इसे आप स्वयं भी कर सकते हैं और एक कहानी बना सकते हैं। फिर भी मैं आपको संक्षेप में इसमें क्या लिखा जाएगा उसे समझाने की कोशिश करती हूँ कि आप उसे समझिए, फिर उस अनुसार से आप अपनी कल्पना से भी इसका उत्तर लिख सकते हैं। तो ये कल्पना के आधार पर बनाया हुआ प्रश्न है कि मिठाई वाले के परिवार के साथ क्या हुआ होगा। मिठाई वाले के परिवार के साथ अवश्य ही किसी दुर्घटना में उसका परिवार किसी दुर्घटना का शिकार हुआ होगा, कोई दुर्घटना घटित हुई होगी उसके परिवार में, या मिठाई वाला कहीं जा रहा होगा जिसमें उसके पत्नी और बच्चे की मृत्यु हो गई हो। तो ये कल्पना के आधार पे आप इसका उत्तर कोई और भी दे सकते हैं। और कहानी बनाने की बात है तो जिस तरह से मिठाई वाला कहानी है वैसे ही आप इसकी एक काल्पनिक कहानी बनाइए और लिखिए। आप उसमें दिखा सकते हैं कि एक मिठाई वाले की दुकान है जो मिठाइयाँ बेचा करता था, उसके पास बड़े-बड़े लोग मिठाइयाँ खरीदने आते थे, मिठाइयाँ उसकी बहुत अच्छी होती थी, उसके भी बच्चे और परिवार थे। किन्हीं कारणों से उसके परिवार में महामारी फैल गई और उसके परिवार के स्त्री और बच्चों का देहांत हो गया। मिठाई वाला दुखी रहने लगा। फिर वो अपने पत्नी और अपने बच्चों को अन्य बच्चों के बीच ढूँढने लगता था, जिसके लिए उसने एक अनाथ आश्रम खोला। अनाथ आश्रम में वो बच्चों की देखरेख करता, उनका पालन करता, जिससे उसे सुख मिलता। उन बच्चों में वो अपने बच्चे की झलक खोजता और उसी में अपना जीवन यापन करता। इस तरह से आप इस पाठ के आधार पर एक कहानी बनाइए काल्पनिक दृष्टि से और इसका उत्तर लिखिए। अब प्रश्न आता है दूसरा, कहानी से आगे का दूसरा प्रश्न, हाट, मेले, शादी आदि आयोजनों में कौन-कौन सी चीज़ें आपको सबसे ज़्यादा आकर्षित करती हैं? उनको सजाने बनाने में किसका हाथ होगा? उन चेहरों के बारे में लिखिए। तो मैं कहानी से आगे के प्रश्न को, दूसरे प्रश्न को आपको समझाती हूँ कि हाट, मेले, शादी आदि आयोजनों में हमें मिठाइयाँ, गोलगप्पे, चाट, पकौड़ी, फ्रूट चाट, छोले भटूरे, सांभर, इडली, तमाम तरह के खाद्य सामग्री देखने को मिलती है। उसके बनाने सजाने में पाक कला विशेषज्ञों का हाथ होता है। खाना बनाने वाले जो होते हैं उनका विशेष हाथ होता है। खाद्य पदार्थों को हलवाई बनाते हैं, उनके पहनावे, उनके क्षेत्र अलग अलग होते हैं। जैसे समोसे बनाने वाला समोसे बनाने में, सांभर डोसा बनाने वाला सांभर डोसा में, इडली बनाने वाला इडली बनाने में, आइसक्रीम बनाने वाला आइसक्रीम बनाने में माहिर होता है। वो अपनी चीज़ों को इसी तरह से बना बना कर सुंदर ढंग से सजा कर आकर्षित तरीके से सजा संवार कर उसे बनाता है, प्रस्तुत करता है। तो उनका पहनावा, उनके चेहरों के बारे में कि वे कैसे देखने में लगते हैं, ये सारी चीज़ें इसमें लिखी जाएंगी। अब मैं इस कहानी के तीसरे प्रश्न को पढ़ती हूँ। तीसरा प्रश्न है, इस कहानी में मिठाई वाला दूसरों को प्यार और खुशी देकर अपना दुख कम करता है। इस मिजाज की और कहानियाँ, कविताएं ढूंढिए और पढ़िए। ये प्रश्न ऐसा है जिस प्रश्न को पूरे पाठ को पढ़ने के बाद आप अपने मन से किसी और कक्षा में या कोई कहानी या कविता आप पढ़े हों तो उसे आप उसको याद करके यहाँ पर लिख सकते हैं। अब मैं बढ़ती हूँ अनुमान और कल्पना की ओर। उस प्रश्न को पढ़ूंगी, फिर आपको समझाऊंगी कि अनुमान और कल्पना का जो प्रश्न है उसमें क्या कहा गया है। प्रश्न को ध्यान से सुनिए। आपकी गलियों में कई अजनबी फेरी वाले आते होंगे, आप उनके बारे में क्या-क्या जानते हैं? अगली बार जब आपकी गली में कोई फेरी वाला आए तो उससे बातचीत कर जानने की कोशिश कीजिए। अब ये एक तरीके से अनुमान और कल्पना का प्रश्न जो है वो आपकी सोच पर आधारित प्रश्न है कि आपकी गली में कोई बेचने वाला कभी आता हो और आप उससे कभी कुछ उससे लेने जाते हो तो उसको देखिए, उससे बातें करिए, उससे बातें करिए, उसके बारे में पूछिए और उसके बारे में पूछकर एक तरीके से ये साक्षात्कार का प्रश्न है कि आप उससे पांच सवाल बनाइए, उसका नाम, उसका परिवार, उसके परिवार में कौन-कौन है, और सबके उत्तर को सुन करके कि उस आपके पूछे गए प्रश्नों के उत्तर उसने क्या दिए हैं, तो कोई पांच प्रश्न बनाइए और पांचों प्रश्न का उत्तर उससे पूछिए, फिर आप उसको लिखिए। ये आप फेरी वाले से कर सकते हैं या आपके घरों में कोई काम करने वाला हो तो उससे भी आप ये साक्षात्कार का प्रश्न पूछ करके उसका उत्तर लिख सकते हैं। तो ये आपका गृह कार्य हो गया। अब मैं अनुमान और कल्पना के आगे के प्रश्न पर बढ़ती हूँ और आपको बताती हूँ कि अनुमान और कल्पना का जो दूसरा प्रश्न है उसमें क्या पूछा गया है। आपके माता-पिता के ज़माने से लेकर अब तक फेरी की आवाज़ों में कैसा बदलाव आया है, बड़ों से पूछ कर लिखिए। तो पुराने ज़माने में जो इसका उत्तर समझने के लिए आप माता-पिता से भी पूछ सकते हैं। मैं आपको बताती हूँ, समझाती हूँ कि पहले के ज़माने में सारी वस्तुएं फेरी वाले ला कर देते थे, बेच बेच कर सुंदर सुंदर गानों के स्वर में अपनी चीज़ें बेचा करते थे। आप लोगों ने अपने बचपन में सुना होगा, चना जोर गरम करके चना बेचने वाले होते थे। फेरी वाला तमाम चीज़ों को लाता था, उसमें अच्छी अच्छी चीज़ों को भी लेके आता था जिसे ख़रीदना लोग पसंद करते थे। आजकल लोग अधिकतर दुकानों से सामान लेने लगे हैं, फेरी वालों की संख्या कम हो गई है, वे भी बाज़ारों की तलाश में होने लगे हैं। वे बाज़ारों में बैठकर सामान रख कर, क्योंकि वहाँ पर उन्हें ख़रीदार ज़्यादा मिल जाते हैं, तो वहीं सामान बेचना चाहते हैं। अब गली गली में मीठे स्वर में गा कर बेचने वालों की अब कमी होती गई है। कल्पना और अनुमान और कल्पना के अगले हिस्से के प्रश्न को पढ़ते हुए मैं आपको समझाती हूँ। इसका तीसरा प्रश्न है, आपको क्या लगता है वक्त के साथ फेरी के स्वर कम हुए हैं, कारण लिखिए। तो वक्त के साथ फेरी के स्वर कम हुए हैं, ये सच है। अब लोग दुकान और बाजार की तलाश में होते हैं, गली गली में घूमकर उन्हें वो लगाई गई लागत का पूरा दाम नहीं मिलता, इसलिए वे किसी बाजार की तलाश में होते हैं जहां वे अगर ज़मीन पर भी रखकर बेचेंगे तो उन्हें ज़्यादा दाम प्राप्त होगा, उनकी कीमत होगी। इस तरह से इस प्रश्न का उत्तर उसके कारण के और अपने अनुमान के आधार पर आपको इसका उत्तर लिखना होगा। अब मैं बढ़ती हूँ भाषा के प्रश्न की ओर।
भाषा के प्रश्न की बात को मैं भाषा के प्रश्नों को आपको समझाऊंगी, फिर आपको इसका उत्तर क्या लिखा जाएगा बताती हूँ। भाषा की बात में जो पहला हरे रंग के ब्लॉक में लिखा शब्द है वो है मिठाई वाला और बोलने वाली गुड़िया। इसमें मैं पहले पढ़ देती हूँ, फिर आपको समझाऊंगी। इसमें ऊपर है वाला का प्रयोग और पूछा है अब बताइए कि वाला से पहले आने वाले शब्द संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण आदि में से क्या हैं। मतलब इनमें से वाला जो शब्द आया है, इसमें जो पहले शब्द प्रयोग है मिठाई, वो संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण में से क्या है? तो इसका उत्तर होगा मिठाई वाला शब्द संज्ञा है। और दूसरा है बोलने वाली गुड़िया, इसमें बोलने वाली जो शब्द दिया गया है, बोलना जो है वो क्रिया है। इसमें जो ख प्रश्न है उसमें है ऊपर लिखे वाक्यांशों में उनका क्या प्रयोग है। ऊपर लिखे वाक्यांशों में उनका क्या प्रयोग है। तो मिठाई वाला शब्द यहाँ पर विशेषण के रूप में प्रयोग हुआ है, जबकि बोलने वाली गुड़िया में गुड़िया संज्ञा है, बोलने वाला शब्द जो है विशेषण है, जो गुड़िया की विशेषता बताने का कार्य कर रहा है। अब बारी आ गई प्रश्न संख्या दो की, तो मैं प्रश्न संख्या दो पर आती हूँ, उसे पढ़ती हूँ। अच्छा, मुझे ज़्यादा वक्त नहीं, जल्दी से दो ठो निकाल दो। उपर्युक्त वाक्य में ठो के प्रयोग की ओर ध्यान दीजिए। पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार की भाषा में इस शब्द का प्रयोग संख्यावाची शब्द के साथ होता है। जैसे भोजपुरी में एक ठो लड़का, चार ठो आलू, तीन ठो बटुली आदि शब्द बोले जाते हैं। ऐसे शब्दों का प्रयोग भारत की कई अन्य भाषाओं और बोलियों में भी होता है। तो इसे आपको पता लगाना है कि इसे क्या कहते हैं। तो इसका मतलब हुआ कि उपर्युक्त वाक्यों में ठो शब्द का जो है वो क्षेत्रीय भाषा का शब्द है। ये पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार जैसे शब्दों में संख्यावाची शब्द के रूप में इसका प्रयोग होता है। एक ठो आम, चार ठो वस्त्र, इस तरीके से बोलकर संख्या बताई जाती है। तो इसमें ठो शब्द का प्रयोग संख्या के लिए है। आप भी ऐसे ही चार वाक्य बनाइए। अब आगे बढ़ती हूँ। आगे बढ़ते हुए मैं आपको कुछ अन्य भाषा के जो प्रयोग सुनने को मिलते हैं उनको देखती हूँ और उन्हें आपको समझाती हूँ कि तीसरे प्रश्न में क्या कहा गया है। वे भी जान पड़ता है कि पार्क में खेलने निकल गए हैं। क्यों भाई, किस तरह देते हो मुरली? दादी, चुन्नू मुन्नू के लिए मिठाई लेनी है, जरा कमरे में चलकर ठहराओ। भाषा के ये प्रयोग आजकल पढ़ने सुनने में नहीं आते। आप ये बातें कैसे कहेंगे? तो आप इसको खड़ी बोली के रूप में इसका उत्तर लिखेंगे। इन लाइनों का उत्तर आप खड़ी बोली के रूप में लिखेंगे। तो इसका उत्तर पहली का ऐसे होगा कि लगता है वे पार्क में कहीं खेलने निकल गए। और दूसरे का उत्तर होगा, भैया इस मुरली का क्या दाम है? तीसरे का खड़ी बोली में इस तरह लिखा जाएगा, दादी चुन्नू मुन्नू के लिए मिठाई लेनी है, जरा जाकर उसे कमरे में बुलाइए। तो ये खड़ी बोली की भाषा में लिखा जाएगा तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा। इस तरीके से ये पाठ पूर्ण हुआ। आपको सारे प्रश्न मैंने कराए। आप इन प्रश्नों को सुनिए ध्यान से, बार बार सुनिए और फिर इसे अपनी कॉपी पे लिखिए। इसी के साथ पाठ पाँच मिठाई वाला पूर्ण हुआ।